नमस्कार, इस वीडियो में हम बात करेंगे वैक्यूम पैकिंग मशीन के बारे में। वैक्यूम पैकिंग मशीन का मेन पर्पस होता है Pouch में से एयर निकाल के उसको सील कर देना। एयर निकालने के बाद अगर आप कुछ एयर जैसे कि नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या कोई भी गैसेस का कॉम्बिनेशन आप Pouch में भरना चाहते हैं तो उसको फ्लश करने के लिए उसमें मशीन में अटैचमेंट आता है। वैक्यूम पैकिंग मशीन दो टाइप की आती है, एक आता है इंटरनल टाइप और एक आता है एक्सटर्नल टाइप। एक्सटर्नल मशीन में एक नोज़ल होता है जो कि Pouch में से एयर निकाल के उसको साथ के साथ सील कर देता है। जो नोज़ल एयर से सक करता है वो कई बार प्रोडक्ट आने की वजह से चोक हो जाता है, जिसकी वजह से इंटरनल चेम्बर टाइप जो वैक्यूम पैकिंग मशीन होती है वो ज़्यादा पॉपुलर होती है। इंटरनल चेम्बर में एक चेम्बर होता है, पूरे चेम्बर को वैक्यूम करके Pouch सील किया जाता है। इस प्रोसेस में 15 से 30 सेकंड लगते हैं, डिपेंडिंग कि आपको वैक्यूम का प्रेशर कितना रखना है। इंटरनल चेम्बर मशीन सिंगल और डबल चेम्बर की आती है। डबल चेम्बर में Pouch एक तरफ वैक्यूम सील होता है जब तक आप दूसरी तरफ पाउचेज अरेंज कर सकते हैं, इससे स्पीड मिल जाती है। Chamber type vacuum machine single की हो या डबल चेम्बर की, हर चेम्बर में एक Pouch सीलिंग बार होता है। मशीन में जनरली डबल सीलिंग बार होते हैं। इसकी लेंथ 16 इंच, 20 इंच या 24 इंच के अप्रॉक्स आती है। 6 इंच यानी कि डेढ़ सौ एम एम विड्थ का अगर आप Pouch लेते हैं तो 16 इंच मशीन में ये दो Pouch एक तरफ लग जाते हैं, दूसरे दो Pouch दूसरी तरफ लग जाते हैं। 20 इंच में 6 इंच का Pouch तीन एक तरफ, तीन एक तरफ लग जाएंगे। 24 इंच में चार Pouch एक तरफ और चार Pouch एक तरफ नहीं लग पाएंगे क्योंकि थोड़ा सा अपने को गैप छोड़ना पड़ता है। वैसे सबसे ज़्यादा पॉपुलर जो मॉडल होता है वो 20 इंच यानी 500 एम एम वाला ही रहता है। वैक्यूम के प्रोसेस में Pouch जनरली डी शेप हो जाता है। Pouch को अगर हम एक Box में रख के पैक करें तो ये डी शेप नहीं होगा। इसके लिए अगर अपन Pouch को वर्टिकली रखते हैं तो उसके लिए हमको deep chamber vacuum packing machine चाहिए होगी। जनरली वैक्यूम पैकिंग मशीन का चेम्बर 3 इंच के अप्रॉक्स डीप आता है। डीप चेम्बर मशीन में ये 6 से 8 इंच तक का डीप होता है। ये थे कमर्शियल प्रोडक्ट्स। अगर आपको अपने घर के लिए रोज़ के 10 12 15 पीस करने हो वैक्यूम, तो उसके लिए एक छोटी मिनी एक्सटर्नल वैक्यूम मशीन आती है जो कि इस तरीके से काम करती है, लेकिन इसको आप कमर्शियल प्रोडक्शन के काम में नहीं ले सकते। ये मशीन कुछ ही दिन में बोल जाएगी और उसमें प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। एक्सटर्नल चैम्बर जो मशीन होती है वो जनरली बड़े प्रोडक्ट्स के लिए काम में आती है, जैसे आपका ड्राई फ्रूट्स हो गया या कुछ दाल हो गई, चावल हो गए, इस तरह के प्रोडक्ट्स आप एक्सटर्नल वैक्यूम चैम्बर में कर सकते हैं।
इंटरनल में ज़्यादा अच्छा प्रेशर क्रिएट होता है, तो आपके लिए इंटरनल वैक्यूम चेम्बर मशीन इस तरह से कुछ आती है। Vacuum के लेटेस्ट एक डेवलपमेंट है conveyor type vacuum packing machine. इसमें स्पीड तो अच्छी मिलती है, पर Vacuum की क्वालिटी यानी कि प्रेशर वो थोड़ा कम क्रिएट होता है और ये Pouch का शेप थोड़ा सा अनइवन शेप का क्रिएट हो जाता है। अगर स्पीड ही आपको कंसर्न है तो आपके लिए मशीन बिल्कुल परफेक्ट है। Vacuum के पाउचेस में ग्रैनुलर या पाउडर हो तो उसको अगर भरने के लिए भी आपको मशीन चाहिए तो उसके लिए हमारे पास में वेमेट्रिक फिलर्स या auger filler मशीनें मिल जाएंगी, जो कि आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं। Vacuum की पैकिंग मशीन्स की जो भी प्राइसेस हैं वो भी हम लोगों ने इस डिस्क्रिप्शन में लिखी गई है, ताकि आप अपने बजट के अनुसार एक डिसीजन ले सकें। वीडियो में जो जानकारी दी गई है अगर आपको वो यूज़फुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही अगर पैकिंग मशीन के बारे में और आपको जानकारी लेनी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.